Hello my dear friends, hi, welcome back to Rosh Study. I hope आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाउ इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं about the making of nationalism in Europe. Europe में राष्ट्रवाद की शुरुआत कहाँ से हुई और कैसे हुई, और इस टॉपिक को आप और बेटर वे में अंडरस्टैंड करना चाहते हैं तो इसके लिए Nationalism in Europe से रिलेटेड हमारे प्रीवियस लेक्चर्स को जरूर फॉलो करें। बट लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन, और आपका सवाल है कि फ्रांस में इंडस्ट्रियलाइजेशन कब शुरू हुआ था। Now come back to the topic, और सबसे पहले हम ये समझेंगे कि यूरोप में एटीन सेंचुरी में क्या चल रहा था। नाउ जब हम प्रेजेंट मैप देखते हैं यूरोप का तो यहाँ पर हमको बहुत सारे नेशन स्टेट्स मिलते हैं, but in the eighteen century हमें यहाँ पर कुछ भी इस तरह के नेशन स्टेट्स देखने को नहीं मिलते हैं। बिकॉज उससे पहले याद करिए हमने डिस्कस किया था कि यूरोप में थर्टीन फोर्टीन सेंचुरी तक तो चर्च का बहुत स्ट्रिक्ट कंट्रोल था और इस पीरियड को बोला जाता था dark ages. But after the Renaissance movement, but after the starting of Renaissance movement in thirteen fourteen century, ये जो रूल ऑफ चर्च था ये वहां पर डिक्लाइन करता हुआ दिखता है और यूरोप का एक रीबर्थ होता है। तो यूरोप में जब चर्च का रूल डिक्लाइन करता है तो वहां पर अब बहुत सारी मोनार्कीज इमर्ज करने लगती हैं और एटीन सेंचुरी के आने तक हम ये देखते हैं कि यूरोप में ये जो मोनार्कीज थी इनका होल्ड काफी ज्यादा बढ़ जाता है और ईस्ट और सेंट्रल यूरोप को नाउ अब ऑटोक्रेटिक मोनार्कीज कंट्रोल करने लगती हैं, जहां पर उस टाइम पर हमें कोई कॉमन कल्चर देखने को नहीं मिलता है। और ये जो आज के प्रेजेंट नेशंस हैं जैसे कि जर्मनी, इटली, स्विट्जरलैंड, फ्रांस, ये सब भी किंगडम्स में डिवाइडेड थे। जैसे कि फ्रांस में रूल कर रही थी बॉर्बन डायनेस्टी, या फिर जो ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर था वहां पर हैब्सबर्ग फैमिली रूल कर रही थी। देन ये जो यूरोप का प्रेजेंट नक्शा है जिसमें आज हम बहुत सारे नेशन स्टेट्स देखते हैं, ये कैसे डेवलप हुआ, ये कैसे इमर्ज हुआ। प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने एक लेक्चर लिया था ऑन द French Revolution, जहां पर हमने डिस्कस किए थे about the classes of French society, और उस टाइम की जो फ्रेंच सोसाइटी थी वो इंडियन सोसाइटी से काफी हद तक सिमिलर थी और वहां पर भी हमको एक क्लास बेस्ड सिस्टम देखने को मिलता है जहां पर कुछ सर्टेन सेक्शन सर्टेन लोगों को तो सारे प्रिविलेजेस और सारी फैसिलिटीज मिली हुई थी, बट एक बहुत बड़ा सेक्शन था जिसको कि बेसिक फैसिलिटीज से भी डिप्राइव रखा गया था। इसके बारे में और डिटेल में जानने के लिए आप देख सकते हैं मेरा lecture on the French Revolution, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा ऊपर आई बटन में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में।
तो ये जो क्लास बेस्ड सोसाइटी थी, ये न सिर्फ हमें फ्रांस में देखने को मिलती है, बल्कि पूरे यूरोप का उस टाइम पर यही हाल था कि जो मोनार्क्स थे और जो नोबल सेक्शन था वो तो सारी प्रिविलेजेस को एंजॉय कर रहा था, but majority of the people या फिर ये कहें कि मासेस ये सफर कर रहे थे पॉवर्टी, इलिटरेसी, भुखमरी, गरीबी, ये सब इनमें काफी ज्यादा हमें आम उस टाइम देखने को मिलता है। तो जो सेक्शन सारी प्रिविलेजेस एंजॉय करते थे उसी में से एक सेक्शन था एरिस्टोक्रेट्स का। ये यूरोप में एक स्मॉल बट एक बहुत ही डोमिनेंट क्लास था और ये सेक्शन हमको सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग मिलता है इन फ्रांस और ये अपनी डिप्लोमेसी के लिए यूज करते थे फ्रेंच लैंग्वेज को। तो ये जो एरिस्टोक्रेट्स थे ये थे बेसिकली जागीरदार और ये जो सेक्शन था ये बहुत ही रिच और पावरफुल था और इनका हमें काफी ज्यादा इन्फ्लुएंस देखने को मिलता है ऑन द रूलिंग क्लास। इसके साथ ही ये जो एरिस्टोक्रेट फैमिलीज थी तो अक्सर एरिस्टोक्रेट फैमिलीज के हमें आपस में मैट्रिमोनियल टाइज भी देखने को मिलते हैं। नाउ तो यहाँ पर हुआ क्या, जो एजुकेटेड मिडिल क्लास था उसने आइडिया ऑफ नेशनल यूनिटी को प्रमोट किया और इसके साथ ही उन्होंने यहाँ पर यह भी कहा कि जो एरिस्टोक्रेटिक प्रिविलेजेस हैं उनको अबॉलिश किया जाए। तो ये जो दो आइडियाज थे इन दोनों आइडियाज ने काफी पॉपुलैरिटी गेन कर ली। अच्छा, एटीन्थ सेंचुरी में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यूरोप में आ चुका है और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का एक आफ्टर इफेक्ट ये हुआ कि हमें पूरे यूरोप के अंदर एक नया मिडिल क्लास फॉर्म होता हुआ दिखाई देता है, जिसकी वजह से अब यहाँ पर मिडिल क्लास सेक्शन को इग्नोर नहीं किया जा सकता था, बिकॉज इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद फैक्ट्री सिस्टम पूरे यूरोप में आ जाता है और ये जो फैक्ट्रीज में काम करने वाले लोग थे ये बिलोंग करते थे to the middle class. Now ये जो यूरोप में न्यूली फॉर्म्ड मिडिल क्लास था ये अब अपने राइट्स को लेने के लिए खड़ा हो गया और इन्होंने किन राइट्स की डिमांड की, इन्होंने कहा इक्वालिटी बिफोर लॉ, कि लॉ के सामने सब इक्वल हैं, किसी भी सेक्शन को, किसी भी इंडिविजुअल को कोई प्रिविलेजेस नहीं होनी चाहिए। इसके साथ ही इन्होंने यहाँ पर पॉलिटिकल गवर्नमेंट के फॉर्मेशन की भी बात की by the consent of people. Then again यहाँ पर इन्होंने ये कहा कि जो गवर्नमेंट है वो एक किसी प्रिविलेजेड सेक्शन को बिलोंग नहीं करनी चाहिए, बल्कि सरकार या हुकूमत ये सबकी कंसेंट से, कॉमन पीपल की कंसेंट से बननी चाहिए। Because even after French Revolution हमने ये देखा था कि अभी तक कोई भी पॉलिटिकल इक्वालिटी नहीं मिली थी, नॉट इवन इन फ्रांस। वहां पर भी जो 1791 का कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्म किया गया था वहां पर हमने ये देखा था कि उसने सिटीजन्स को डिवाइड कर दिया था in two sections, active and passive. तो जो एक्टिव सिटीजन्स थे सिर्फ उन्हीं को राइट टू वोट था और स्टिल जो पैसिव सिटीजन्स थे जिसमें कि सारी वुमेन्स और बहुत सारे सेक्शंस थे वो अपने पॉलिटिकल राइट्स के लिए यहाँ पर मूवमेंट को ऑर्गेनाइज कर रहा था। अच्छा, न्यू मिडिल क्लास के साथ यहाँ पर कुछ न्यू कमर्शियल क्लास भी फॉर्म हुए और यहाँ पर इन्होंने डिमांड रेज की फॉर इकोनॉमिक फ्रीडम।
इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि जो मार्केट है ये स्टेट के रेस्ट्रिक्शन से आज़ाद होनी चाहिए, यानी कि गवर्नमेंट के रेस्ट्रिक्शन से बिल्कुल फ्री होनी चाहिए। बिकॉज ये जो इकोनॉमिक रेस्ट्रिक्शंस थे ऑन द मार्केट, इनको देखा जा रहा था as an obstacle to the economic exchange. तो यहाँ पर इस न्यू क्लास ने मांग की एक यूनिफाइड इकोनॉमिक टेरिटरी क्रिएट करने की, जहां पर के गुड्स का, पीपल का, कैपिटल का हैसल फ्री मूवमेंट हो सके। जैसे कि प्रेजेंट में हम देखते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स जो कि इंडियन गवर्नमेंट ने भी क्रिएट कर रखे हैं। तो ये सब इसलिए किया जाता है ताकि बिजनेस को इजी बनाया जा सके और इकोनॉमिक एक्टिविटीज को और तेज किया जाए, जिससे कि उस कंट्री का डेवलपमेंट, उसकी ग्रोथ तेज हो। लेकिन वहां पर ऐसा नहीं था, बिकॉज जर्मनी के दो शहर हैं, हैमबर्ग और न्यूरेमबर्ग, जिनके बीच में तकरीबन 600 किलोमीटर का डिस्टेंस है। तो 1833 तक अगर कोई भी मर्चेंट ट्रेवल कर रहा है बिटवीन हैमबर्ग एंड न्यूरेमबर्ग, तो वहां पर उसको 11 कस्टम बैरियर से गुजरना पड़ता था, यानी कि 11 जगह कस्टम ड्यूटी पे करनी पड़ती थी और हर जगह जो ड्यूटी थी ये थी 5%। तो इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए 1834 में एक कस्टम यूनियन फॉर्म की गई, जिसको ज़ोलवरीन भी बोलते हैं, और ये यूनियन फॉर्म की गई on the initiative of Prussia, जिसको के बाद में बहुत सारी जर्मन स्टेट्स ने भी ज्वाइन कर लिया। तो ये जो कस्टम यूनियन थी इसने इन सारे बैरियर्स को अबॉलिश कर दिया, खत्म कर दिया। और जहां पर उससे पहले जर्मनी की करेंसी के 30 यूनिट यूज करने पड़ते थे, अब वहां पर सिर्फ दो यूनिट ही खर्च करने पड़ते थे। तो इससे जर्मनी के लोगों ने यहाँ पर ये रियलाइज किया जो इकोनॉमिक सिस्टम है ये नेशनल फीलिंग्स को उभारने का एकमात्र जरिया है। तो हम यहाँ पर ये देख सकते हैं कि ये जो इकोनॉमी और nationalism का गठजोड़ था, जिसको हम इकोनॉमिक nationalism भी बोल सकते हैं, इसने nationalism को काफी स्ट्रेंथ प्रोवाइड की इन यूरोप। बट जब ये सब इवेंट चल रहे थे तो इसके पैरेलल हमें ये देखने को मिलता है कि जो रूलिंग क्लास थी वो जा रही थी पीछे की तरफ, यानी कि यूरोप का रूलिंग क्लास जो है वो ये चाह रहा था कि हमारी पावर्स जो हैं दोबारा से वैसे ही बढ़ जाएं जैसे पहले थी। तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इन द नेक्स्ट लेक्चर। अब वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, और आपका क्वेश्चन था कि फ्रांस में इंडस्ट्रियलाइजेशन कब हुआ था, तो इसका राइट आंसर है डी नाइनटीन सेंचुरी। तो ये था whole lecture about the making of nationalism in Europe. इसी नोट के साथ ये लेक्चर मैं यहीं पर एंड करता हूं, बट बिफोर साइनिंग ऑफ एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट।
अब आप CBSE 11th, इंजीनियरिंग, आर्ट्स और ग्रेजुएशन के एग्जाम्स और एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन घर बैठे और बेटर वे में कर सकते हैं with our free study material. इसके साथ आप डाउनलोड कर सकते हैं वेरियस बोर्ड्स और यूनिवर्सिटीज़ के syllabus from our website tutorbasket.com। और इसके साथ ट्यूटर बास्केट आपके लिए लाया है यूनिक और premium test series with exciting offers.
और इसके साथ रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमको फॉलो कर सकते हैं on various social media platforms such as Twitter, Instagram and Facebook at Rosh Study.
तो यहाँ पर आपको हमेशा की तरह काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। Thanks for listening, have a good day, okay bye.